पाकिस्तान की सरहत पर जबरदस्त तनाफ फैला है इसकी वज़ा भारत नहीं बलकि उसका लंगोट या दोस्त तालिबान है जो तालिबान की काबुल में वापसी पर पाकिस्तानी हुकमरान तालियां पीट रहे थे उसने उनके पैरों के नीचे से जमीन खिसका दी है पाकिस्तान को तालिबान की दोस्ती अब महंगी पढ़ने लगी है, महंगी तो शान्ती भी पढ़ रही है पीते वीकेंड में जब हम आप सुकून तलाच रहे थे उसी समय दुनिया के कई देशों पर हिंसा और अशान्ती के काले बादल मंडरा रहे थे आज के शो में हम इनी पर चर्चा करेंगे, विस्तार से जानेंगे तालिबान ने पाकिस्तान के साथ अब क्या कर दिया, बांगला देश में संसत भंग करने की मांग क्यों उठ रही है और इतली में प्रधान मंतरी की दोस्त को किस ने मार दिया नमस्कार मेरा नाम दिव्यांशी है और आप देखना शुरू कर चुके हैं लल्लन टॉप का अंतराश्ट्र प्रसंगों से जुड़ा रोजाना का कारेकरम दुनियादारी शुरुआत करते हैं पाकिस्तान से पाकिस्तान और अफगानस्तान के बीच वेश चमन बॉर्डर पर 11 दसंबर की सुभा मंतर गती से बीत रही थी अपने सिर पर पेटी ला दे कुछ लोग जल्दी जल्दी अपने घर पहुँचने के फिराक में थे एक ट्रक ट्राइवर अपने आगे चल रहे गाड़ी वाले को गालियां दे रहा था कुछ लोग ठक कर पास की चाय की दुकान पर बैठ कहे थे वे अपने सफर की कहानिया बांचने लगे थे उन्होंने चाय की पहली घूट ली ही थी कि अचानक से हरकंप मच गया पाकस्तानी सैनिक दोड कर दरवाजे की तरफ गए जो लोग कतार में खड़े थे उन्हें पीछे हटने के लिए कहा गया फिर उन्होंने बॉर्डर का गेट बंद कर दिया जो जिस तरफ था उधर ही फसकर रह गया इस घटना ने बॉर्डर पर मौजूद लोगों में खौफ भर दिया इससे पहले 14 नवंबर को इसी बॉर्डर पर हुई मुटभेड में एक पाकस्तानी सैनिक समेट 6 लोगों की मृत्य हुई थी उस घटना के बाद वेश्चमन बॉर्डर को अनिश्चितकाल के लिए बंद कर दिया गया था लोगों को डर हुआ कि कहीं फिर से कुछ वैसा ही ना घट जाए उनके आशंक का इस बार सही थी जो समय बॉर्डर पर ये अफरा तफरी मची हुई थी उस समय आसपास के इलाकों में जबरदस्त गोलाबारी चल रही थी अफगानस्तान की तरफ से दागे गए मोटार के कुछ गोले एक होटेल की छट पर गिरे इसमें तीन लोग मारे गए एक गोला एक दुकान पर गिरा दो गोले पार्क में गिर कर फटे कई और जगहों पर गोलियों ने नुकसान पहुँचाया ये हमला इतना जबरदस्त था कि चमन और कुएटा के अस्पतालों में अमर्जेंसी घोशित करनी पड़ी चमन पाकस्तान के बलोचस्तान प्रांत में पड़ता है कुएटा बलोचस्तान की राजधानी है अस्पताल पहुचाये गए छे लोग पहले ही दम तोड़ चुके थे एक ने अस्पताल में अंतिम सांस ली साथ लोगों का गंभीर हालत में अस्पताल में लाज चल रहा है इस हमले ने पूरे पाकिस्तान में संसनी फैला दी थी इसकी गंभीरता का अंदाजा आप इस बात से लगाईए कि पाकिस्तान के प्रधान मंतरी शेहबाश शरीफ, ग्रह मंतरी राणा सना उल्हा, रेल मंतरी हौजा साध रफीक, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसफली जर्दारी, पाकिस्तान तहरी के इंसाफ के फवाद चौधरी, बलोचुस्तान के मुख्यमंत्री अब्दुल पुदूस विजेन जो समेत कई दिगज नेताओं ने इसकी निंदा की उन्होंने अफगानस्तान सरकार्चे जवाब मांगा और दोशियों पर कारवाई करने की मांग भी की इस घटना पर पाक आर्मी ने भी अपना पक्ष रखा, Interest Services Public Relations ने प्रेस रिलीज जारी कर कहा कि अफगानस्तान ने बिना किसी वज़ा के हमारे उपर हमला किया, इसमें साथ लोगों की मौत हो गई और सोला लोग घायल हुए है हमारी सेना उनका मूत और जवाब दे रही है, हम नागरिकों को निशाना बनाने से बच रहे है ISPR ने जानकारी नहीं दी कि अफगानस्तान की साइड कितना नुकसान हुआ, हाला कि अफगानस्तान की लोकल मीडिया में एक अफगान सैनिक की मौत की पुष्टी हुई है, दस अफगान सैनिक घायल भी हुए है अब यहाँ पर एक पेच फस्ता है पाकस्तान अफगानस्तान की तालबान सरकार के सबसे करीबी सहीयोगियों में से एक है अगस 2021 में जब तालबान ने काबल पर कब्जा किया था तब तदकालीन पाक पीएम इमरान खान ने कहा था कि तालबान ने घुलामी की जंजीरे तोड़ी हैं उस समय के ISI चीफ फैस हमीद काबल के विशेश दौरे पर गए थे इसमें उन्होंने कहा था कि सब अच्छा होगा ISI के टॉप अफसर तालबान की बड़ी मीटिंगों में हिस्सा लेते रहे हैं ये बात किसी से छिपी नहीं कि तालबान को बनाने में भी पाकस्तानी खुफिया एजेंसी ने एहम भूमिका निभाई थी इसके अलावा पाकस्तान हर बड़े अंतराश्ट्रे मंच पर तालबान की वकालत करता रहता है ऐसे में सवाल ये उठता है कि इतनी गाड़ी दोस्ती के बावजूद दोनों पक्ष आपस में क्यों लड़ रहे हैं? इसकी दो मुखे वज़एं हैं अफगानस्तान और पाकस्तान को डुरन लाइन विभाजत करती है ये रेखा 1893 में ब्रिटेन की वदेश मंद्री सर हेंडरी मौर्त्रिम डुरन ने खींची थी उस समय पाकस्तान बिटिश इंडिया का हिस्सा था 1947 में विभाजन के बाद पाकस्तान नय मुल्क के रूप में सामने आया अफगानस्तान ने कहा कि चूकी पाकस्तान एक नया मुल्क है इसलिए पुरानी संधियों का कोई मतलब नहीं रह जाता उन्होंने डुरन लाइन को मानने से इंकार कर दिया अफगानस्तान पर शासन करने वाली हर सरकार इस रुख पर कायम रही 2017 में पाकस्तान ने डुरन लाइन पर फैंसिंग शुरू कर दी उनका कहना था कि बॉर्डर के रास्ते आतंकवादी हमारी सीमा में घुस रहे हैं हमें घुस पैट रोकनी है अफगानस्तान सरकार के विरोध के बावजूद उन्होंने ये काम जारी रखा फिर अगस 2021 में तालिबान सत्ता में आ गया उसने कहां किसी भी कीमत पर फैंसिंग का काम पूरा नहीं होने देंगे जनवरी 2022 तक पाकस्तान ने 94 प्रतीशत सीमा पर फैंस लगा दिया था तालिबान सरकार समय समय पर विरोध जिताती रहती है इसको लेकर पाक सैनिकों से उसकी जड़ब भी होती रहती है अफगान तालिबान से ये अलग है इसकी स्थापना पाकस्तान में 2007 में हुई थी ये पाकस्तान में शर्या कानून वाली इसलामी सरकार बनाना चाहता है टीटीपी को पाकस्तान ने आतंकवादी संगठन घोचित कर रखा है हाली में TTP ने पाकस्तान सरकार के साथ जारी संघर्श विराम समझोते को छोड़ दिया था और उसने अपने लड़ाकों को देश फर में हमले का आदेश भी दिया था पाकस्तान का आरोप है कि TTP को अफगानस्तान में शरण मिली हुई है पाक आर्मी उनके अड़ो पर हमले भी करती रहती है अफगान तालिबान पाकस्तान के आरोपों से इंकार करता है इस बजहा से भी दोनों पक्षों की वीच तनातनी चलती रहती है दोनों एक दूसरे को देख लेने की धमकी देते रहते हैं लेकिन मसला है कि सुलचता नहीं अब यह जान लेते हैं कि पाकस्तान अफगानस्तान के जगड़े में अपडेट क्या है इंसा के कुछ घंटे बाद देश चमन बॉर्डर को खोल दिया गया महां अस्तती सामान है पाकस्तान के प्रधा पूर्तम कारवाई की मांग की है पाकस्तानी अखबार डॉन की रिपोर्ट के अनुसार हालिया हिंसा बॉर्डर फेंस कारे जाने के बाद शुरू हुई थी इस मामने में जो भी अपडेट्स होंगे हम आप तक पहुचाते रहेंगे आपने पाकस्तान की कहानी सुनी अब पूर्वी बॉर्टर की तरफ चलते हैं बांगलादेश बांगलादेश अपनी स्थापना की 51 वी साल गिरह मनाने की तैयारी में जुटा है उसे पहले विपक्ष ने हंगामा खड़ा कर दिया है बांगलादेश की राजधानी ढाका में जबर्दस प्रोटेस्ट हो रहे हैं प्रदर्शनकारी प्रधानमंतरी शेख हसीना के स्तीफे और जल्दी से आम चनाफ कराने की मांग को लेकर सडकों पर जमा हुए हैं हाल के कुछ महीनों में बांगलादेश में सरकार के खिलाफ असंतोश बढ़ा है प्रदर्शनकारी बांगलादेश में बिजली की कटोटी और पिट्रोल डीजल की कीमतों में जाफे के खिलाफ खड़े हुए हैं ये प्रोटेस्ट बांगलादेश नाशनलिस्ट पार्टी क के नेतरत्व में चल रहा है वे अपनी दस सूत्रिय मांगों के लेकर प्रधानमंतुरी का विरोध कर रहे हैं बीन पी के प्रवक्ता जाहरुद्दीन ने कहा हमारी मुख्य मांग है कि शेख हसीना पीम पत से स्थीफा दें और संसत को भंग किया जाए उसके बाद निश्पक है उसकी कई वज़ाएं हैं एक एक करके सभी को जान लेते हैं बीन पी का आरोप है कि सरकार विपक्ष को दबाने के लिए सरकारी मशीनरी का इस्तमाल कर रही है उनका ये भी कहना है कि सरकार हमारे दफ्तर में बंब बनाने का सामान रखवाती है और फिर देश के सामने इस का एक आरोप ये भी है कि पिछले एक दशक में पार्टी के 1,80,000 से जादा से दस्यों पर फरजी मामले दर्च किये गए हैं और 3,000 से जादा से दस्यों की हत्या हुई है हालिया प्रोटस के बाद BNP के साथ में से 5 सांसलों ने स्तीफा दे दिया उन्होंने संसत भंग करने की मांग की है हाला कि उनकी संख्या इतनी कम है कि संसत की कारवाही पर कोई बड़ा अंतर नहीं पड़ेगा बांगलादेश के चनाव आयोग ने खाली हुई सीटों पर चनाव कराने की तयारी भी शुरू कर दी है बांगलादेश के चाप्टर को हे पर विराम देते हैं और चलते हैं इटली जहां प्रधान मंत्री की दोस्त की हत्या हो गई है 11 दिसंबर को इतली की राजधानी रूम में कैफे पर गोली बारी हुई इसमें तीन महिलाओ की मौत हो गई इनमें से एक इतली की नई प्रधान मंत्री जॉर्जिया मिलोनी की दोस्त भी शामिल है इसके अलावा चाल लोग जखमी भी हुए हैं इस मामले में 57 साल के एक संधिद को हिरासत में लिया गया है हमले में मारी गई निकोलेटा गोलिसानो इतली की पीम जॉर्जिया मिलोनी की दोस्त थी इस्टरग्राम पोस्त में मेलोनी ने अपनी दोस्त के बारे में लिखा निकोलेटा एक प्रोटेक्टिव मा थी एक इमानदार और समझतार दोस्त एक मस्पूत और प्रोफेशनल महिला वो मेरी दोस्त थी मारी गईन दो अन्ने महिलाओ के नाम अलिजबेटा, सिलेंजी और सबीना हैं अब तक क्या पता चला बिंदूओं में जान लेते हैं जिस कैफे में हमला हुआ महां एक ब्लॉक की रेजिडेंशिल मीटिंग चल रही थी माने महां रहने वाले आसपास के लोग अपने इलाके की समस्याओं पर बात कर रहे थे हमलावर का नाम क्लाउडियो कैमपी बताया जा रहा है, उसकी उम्र 57 साल है महा मौजूद एक प्रत्यक्ष दर्शी ने बताया कि कैमपी अचानक कमरे के अंदर आया दर्वाजा लगाया और चिलाने लगा कि मैं तुम सब को मार दूँगा और उसने गोली चलानी शुरू कर दी, कुछ लोगों ने उसको जाकर पकड़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक कैमपी का वहां के कुछ लोगों से जगहा को लेकर कोई विवाज चल रहा था जिससे कैमपी नाराज था कैमपी की वहां की रिजिदेंशल कमिटी से नहीं बनती थी, नवंबर में उसने एक ब्लॉग लिखा था जुसमें ये बताया कि कैसे बिल्डिंग का मानेजमेंट करने वाले लोगों ने कैमपी को उसके घर से बहार निकालने के लिए मजबूर किया था रोम की मेयर रोबर्टो गल्टेरी ने इस शूटिंग को हिंसा की गंभीर घटना बताया है, उन्होंने बताया कि वो सुमवार को होने वाली आपात बैठक में शामिल होंगे आज का दुनियादारी यही पर समाप्त होता है, कल फिर मुलाकात होगी, इसी उमीद के साथ आपसे विदा लेती हूँ, शुक्रिया, शुबरात्री